बजट 2023 को लेकर मोदी सरकार काफी चिंता में नज़र आ रही है 31 जनवरी से शुरू हो रहा बजट सत्र 6 अप्रेल तक चलने वाला है इस दोरान विपश गिरती अर्थवस्ता गिरते रुपए और बढ़ती महंगाई को लेकर सरकार को घेरने की रणनीती बना चुका है ऐसे में पियमोदी भी अपने बचाफ के लिए 13 जनवरी को अर्थ शास्त्रियों के साथ एक एहम बैठक करने जा रहे हैं तो क्या होंगे इस बैठक के मुद्धे देखते हैं ये रिपोर्ट 2023 के बजट को जल्द ही वितमंतरी निर्मला सीतरमन संसत में पेश करने वाली हैं ये बजट एक फरवरी 2023 को संसत में पेश किया जाएगा ऐसे में संसत का बजट सत्र शुरू होने से पहले पियमोदी चिंतित दिख रहे हैं शायद यही वजह है कि पियम मोदी ने 13 जनवरी को नीती आयोग के अर्थ शास्त्रियों और अलग-अलग एक्सपर्स के साथ बैठक बुलाई है इस बैठक में पियम मोदी देश की अर्थववस्ता को लेकर चर्चा करेंगे इसके साथ ही भारत की जीडिपी को आगे बढ़ाने के लिए भी चर्चा की जाएगी आपको बदा दे कि वितवर्ष 2023 का ये आम बजट एक फरवरी 2023 को वितमंतरी संसत में पेश करेंगी ये मोदी सरकार के दूसरे कारेकाल का आखरी पूर्ण बजट होगा देश में घटती डिमांड के कारण इस चालू वितवर्ष में भारत की जीडिपी 7 फीसिदी तक रहने का अनुमान है पिछले साल सरकार का ये अनुमान था कि भारत की अर्थववस्था चालू वितवर्ष में 8-8 फीसिदी तक बढ़ेगी मई जुलाई सितंबर की तिमाही की बात करें तो साओधी अरब की अर्थववस्था 8.7 फीसिदी के हिसाब से बड़ी थी मई भारत की अर्थववस्था इस दोरान केवल 6.3 फीसिदी के हिसाब से बड़ी है गौर तलबे की आम बजट में आप कुछी दिनों का वक्त वचाहसे में वित्मंत्राले में इसकी तैयारियां जोरो शोरो से चल रही है 31 जनवरी 2023 को संसत का बजट सत्र शुरू हो जाएगा साल 2024 चुनावी साल है तो चुनावों की बाद ही अब सरकार पूर्ण बजट पेश कर पाएगी वही देश की अर्थववस्था को लेकर संसत में मोधी सरकार की मुश्किलें बढ़ना तैय है क्योंकि विपक्ष कई सवालों के साथ मोधी सरकार पर हमला वर रहने वाला है डीबिलाइफ की रिपोर्ट